नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर नीलम। नवरात्रि के पंचम दिन यानी पांचवें दिन देवी स्कंद माता का पूजन किया जाता है। नवरात्रि शक्ति पूजन का एक बड़ा ही सरल और सुगम मार्ग है। शक्ति पूजन से ही जीवन में नया संचार उत्पन्न होता है। जीवन में जीवन जीने की जो उमंग है वो शक्ति पूजन से ही आती है, शक्ति का ध्यान करने से ही आती है। शक्ति जो है वो आपके जीवन को चलाने का एक ऊर्जा है, परम ऊर्जा है। देवी स्कंद माता का इस दिन ध्यान करना, पूजन करना और देवी स्कंद माता के गुणों का बखान करना, करना, उनकी स्तुति करना विशेषतः महत्वपूर्ण है। सुबह उठकर भक्तजन देवी के प्रतिरूप को स्थापित करें और उनके प्रतिरूप को स्थापित करने के पश्चात उन्हें धूप दीप नैवेद्य चढ़ाते हुए, दिखाते हुए उनके आगे नतमस्तक हो जाएं। देवी स्कंद माता का रूप जो है वो चतुर्भुजी रूप है, सिंह पर सवार और पद्मासनी भी देवी को कहा जाता है क्योंकि कमल पर भी इनका आसन होता है। देवी एक हाथ में अपने पुत्र स्कंद यानी कि मुरुगन स्वामी जिन्हें कहा जाता है उन्हें लिए होती हैं। कुमार कार्तिकेय जी जो देवासुर संग्राम में देवों के सेनापति बने थे, उनकी माता होने के कारण ही इनका नाम जो है वो स्कंद माता पड़ा। अभय मुद्रा में अपने भक्तों को अभय का वरदान देते हुए और उनके कल्याण के लिए हमेशा देवी का ये रूप जो है वो तत्पर रहता है। देवी का पूजन करते समय आप किन्हीं बातों का ध्यान अवश्य रखें। पहली बात तो ये, देवी का जब भी पूजन करें या ध्यान करें तो आपके जो वस्त्र हैं वो काले रंग के ना हों, सफ़ेद या गुलाबी रंग के वस्त्रों में देवी का ध्यान करें। निश्चल मन, निर्मल मन होना ये अति ज़रूरी है और इसके साथ साथ सात्विक रहना या सात्विक विचारों के साथ देवी का पूजन करें। देवी का पूजन करने के पश्चात आप छोटे बाल रूप में बच्चों को भोजन अवश्य कराएं या उनका पूजन अवश्य करें, इससे विशेष लाभ मिलेगा। देवी को केले का भोग अति प्रिय है, तो आज के दिन देवी को केले का भोग अवश्य लगाएं। इनका पूजन करने से केतु ग्रह जो है वो बली होता है। देवी को सूर्य की अधिष्ठात्री देवी कहा जाता है, सूर्य मंडल की अधिष्ठात्री देवी कहा जाता है और इन्हीं से जो पूरे ब्रह्मांड में है वो ऊर्जा का संचार रहता है। देवी का ध्यान विशुद्धि चक्र में करें और इनका ध्यान करने से संतान संबंधी समस्याओं से आपको लाभ मिलता है। संतान से जुड़ी समस्याएं और संतान न होने की अगर समस्या किसी के जीवन में चल रही है तो देवी स्कंद माता का ध्यान करने से आपको शीघ्र ही संतान की प्राप्ति होती है। आपके बच्चों के भविष्य में उनकी वृद्धि, उज्जवल भविष्य के लिए, उनकी धन वृद्धि के लिए, उनकी आर्थिक संपन्नता के लिए देवी स्कंद माता का ध्यान करना, पूजन करना और उनके आगे नतमस्तक होना अति लाभकारी सिद्ध होता है। पंचम नवरात्रि के दिन, क्योंकि पांचवा नवरात्रा होता है ये, और इस दिन देवी के रात्रि जागन, जागरण करने का भी विशेष लाभ मिलता है और रात्रि के समय देवी के मंत्रों का उच्चारण करना भी आपको विशेष लाभ देता है। देवी का जो वास है वो पूर्व दिशा की तरफ बैठकर करने से या उनका पूर्व दिशा की तरफ बैठकर ध्यान करने से उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। और देवी का अगर छोटे-छोटे बच्चे जो हैं वो भी स्मरण करते हैं, ध्यान करते हैं, तो उन पर उनकी बहुत शीघ्र से कृपा बन जाती। धन्यवाद।